आज हम विंटर में बनने वाला undhiyu बनाएंगे। गुजराती की फेमस आइटम है undhiyu. बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है, बहुत सारा वेजिटेबल्स लगता है। ये मैं कैसे बना रही हूँ, एकदम सिंपल तरीका है। ये 20 से 25 मिनट में अगर आपके पास सारा प्रिपेयर्ड हो तो बन सकता है। इसके ऊपर एक वघार मैं करूँगी जिससे इस undhiya का टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। और मैं बहुत कम ऑयल डालूँगी, फिर भी ये undhiya बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ पे मैं ऊपर से लाल मिर्ची डालूँगी और ऊपर से इसको तेल डाल के वघार करूँगी। तो सुरती undhiyu हम बनाएंगे। यहाँ पे मैंने आलू ले लिया है, शकरकंद ले लिया है और रताड़ू ले लिया है मैंने। इसको मैं ऑयल में फ्राई करूँगी। तो सारा वेजिटेबल्स मैं इसके साथ फ्राई कर दूँगी। तो एकदम आसान तरीके से ही अगर आपने ये फ्राई करके रख दिया तो टाइम नहीं लगता है। ऐसे देखने जाए तो undhiya में बहुत ही टाइम लगता है और आज मैं जो बना रही हूँ वो 15 लोग के लिए है। तो अगर आपके यहाँ ज़्यादा बनाना है तो ये आप recipe पूरा एंड तक देख सकते हो। यहाँ पे मैंने शकरकंद फ्राई कर दिया है। इसके बाद मैं रताड़ू ले लूँगी, उसको भी मैं फ्राई कर दूँगी। तो सारा मैंने कटिंग करके रख दिया था, तो इसको हम फ्राई कर देंगे सारे वेजिटेबल्स को। तो हम बारी बारी करके सारा फ्राई करेंगे। तो ये फ्राई हो गया है, आप देख सकते हो। इससे क्या होगा, हम फ्राई करेंगे तो ये जल्दी पक भी जाएगा और एकदम टेस्टी लगेगा। तो अगर आपको कम ऑयल में डालना है तो ये आप फ्राई करके लोगे तो बहुत ही अच्छा आपका undhiyu बनेगा। इसको भी मैं निकाल दूंगी, तो सारे हम निकाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने बैगन ले लिए हैं। बैगन को भी मैंने लंबा लंबा काट दिया था, वो इसके अंदर फ्राई करेंगे तो बैगन को टाइम नहीं लगता है, इसलिए ये फटाफट फ्राई हो जाएगा। इसको भी डाल देंगे और इसको भी हम फ्राई कर देंगे। एकदम इजी तरीका है और आप ये घर पे आसान तरीके से बना सकते हो। अगर आपको वेजिटेबल्स कम या ज़्यादा लेना है तो आप ले सकते हो आपके हिसाब से। इसमें बहुत सारे लोग बहुत सारी सब्जियां डालते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा सब्जी नहीं डालूंगी और एकदम बढ़िया एक इसका मसाला बनाएंगे जिससे undhiya का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आज तक किसी ने वो मसाला नहीं बना के डाला है, वैसा मसाला हम इसमें डालेंगे। तो आप पूरा वीडियो स्किप किए बिना देखना। अभी इसके बाद मैं आलू डाल दूंगी। तो आलू को भी मैंने काट लिया था और इसको सारा फ्राई करेंगे। मैंने ज़्यादातर आलू डाला है क्योंकि मेरे घर में ज़्यादा सब्जी नहीं खाते हैं, तो मैंने ज़्यादा आलू ले लिया है। अभी इसको भी मैं फ्राई कर दूंगी। तो एकदम बढ़िया से हम इसको फ्राई कर देंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर करना। और हाँ, अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिलो बिना सब्सक्राइब कर देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले पहुँचे। अभी आलू फ्राई हो गया है, इसको भी हम निकाल देंगे। तो ये सारा फ्राई करने में ही टाइम लगता है, उसके बाद undhiyu आपका फटाफट बन जाएगा, तो ना पकाने की टेंशन रहेगी। और ये जो हम शादियाँ वाले में जाते हैं वैसा ही undhiyu उस तरह के मैं बना रही हूँ, लेकिन मैंने आज लाल वाला बनाया है। अभी इसके साथ जो बनता है मेन हमारा जो पकोड़ा, इसमें मैंने एक कप बेसन ले लिया है, एक कप गेहूं का आटा ले लिया है और आधा कप मैंने सूजी लिया है और दो कप हम मेथा ले लेंगे बड़ा वाला। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है undhiyu का। इसमें सारा मसाला डाल देंगे। वन फोर्थ स्पून मैंने हल्दी डाल दी है। इसके बाद नमक टेस्ट के हिसाब से हम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लाल मिर्ची डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम अजवाइन डालेंगे ताकि हम undhiyu खाने वाले हैं तो उससे हमारा कुछ प्रॉब्लम नहीं आए, इसलिए थोड़ा सा सोडा डालेंगे खाने वाला। उसके बाद यहाँ पे दो स्पून हम शक्कर डाल देंगे और एक स्पून हम लेमन जूस डाल देंगे। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, एक आटा जैसा बनाएंगे, बहुत सख्त वाला भी नहीं और बहुत ठीक वाला भी नहीं, ऐसा आटा हम गूँथ लेंगे। तो वैसे ही आटा हम रेडी कर देंगे। तो undhiyu में ये मेन है, muthiya अगर डालोगे तो ही आपका undhiyu बहुत अच्छा बनता है। इसके अंदर मैं दो स्पून ऑयल डाल दूंगी और इसको अच्छे से हम पानी से गूँथ लेंगे। तो फ्रेंड्स, muthiya होगा तो ही आपका undhiyu अच्छा लगता है। तो ये भी हमको रेडी करके रख देना है। अभी ये आटा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अभी इसके साथ मैं ऑयल डाल दूंगी और इसमें से छोटे-छोटे गोलियां बनाऊंगी। आपको बड़ी छोटी वो आप आपके हिसाब से बना सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि हमने छोटी-छोटी बनाई है। वैसे ही मैंने सारी रेडी कर दी है। अभी इसको भी हम फ्राई कर देंगे। तो वही ऑयल में हम सारे हमारे जो muthiya है वो डाल देंगे और इसको फ्राई कर देंगे।
तो ये सारा मैंने डाल दिया है और इसको हम थोड़ा घुमा देंगे। तो ये भी फ्राई हो गया है। अभी यहाँ पे मैं कुकर ले लूँगी, उसके अंदर मैंने जो पापड़ी ली है वो डाल देंगे। इसमें ना मैंने ऑयल डाला है, फिर भी ये अच्छे से हम पका पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे मैं एक कप मटर ले लूँगी, थोड़ा सा पानी डालूँगी, नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दूँगी और थोड़ी सी मैं हल्दी डालूँगी, तो इससे बहुत अच्छा कलर पकड़ेगा। और इसको हम एक ही विसल बजाएंगे, हमको ज़्यादा इसको पकाना नहीं है तो हम एक ही विसल बजाएंगे। मैंने छोटी वाली पापड़ी ली है, इससे बहुत अच्छा बनता है undhiyu. अभी इसको साइड पर रख देते हैं। अभी इसका एकदम सीक्रेट मसाला हम बनाएंगे, जो मैंने आपको बोला था। एक कप में मटर ले लूँगी, आधा कप मैं तुवेर दाना ले लूँगी, एक कप हम धनिया डाल देंगे, उसके साथ आधा कप हम हरा लहसुन डालेंगे और इसके बाद यहाँ पे हम undhiyu का मसाला डालेंगे। ये बाज़ार में आसान तरीके से मिल जाता है, अगर नहीं मिलता है तो गरम मसाला, तिल, कोपरे की छीन, वो सब डाल के आप बना सकते हो इसको। इसको मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल पानी नहीं डाला है, हमको ये थोड़ा ठीक वाला रखना है। और इसको मैंने थोड़ा सा ही पीसा है, बहुत बारीक वाला नहीं पीसा है, ताकि एकदम बढ़िया से इसका टेस्ट आएगा। अभी एक मैं बड़ी वाली कढ़ाई ले लूँगी, उसके अंदर मैं तीन से चार टेबलस्पून हम ऑयल डाल देंगे और हमने जो मसाला बनाया है वो इसके अंदर डाल दूँगी मैं और इसको अच्छे से हम पकाएंगे। इससे बहुत ही अच्छा आपका undhiyu बनेगा। एक बार ज़रूर से ये ट्राई करना मसाला डाल के। तो मैंने कम ऑयल दिया है ताकि एकदम बढ़िया से हम लोग ऑयली भी नहीं और ऐसे बढ़िया से हम आसान तरीके से undhiyu खा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं दो स्पून लाल मिर्ची डाल दूँगी, नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दूँगी, हल्दी डाल दूँगी और इसके साथ आपको थोड़ा सा पकाना है ताकि मसाला के साथ इसका भी टेस्ट अच्छे से बैठ जाएगा। इसके बाद हमने जो फ्राई किया है सारी वेजिटेबल्स उसको ऐड कर देंगे इसके साथ। तो बहुत ही कम ऑयल लिया है और एकदम बढ़िया से आपका undhiyu बन जाएगा। मैंने पंद्रह लोग का बनाया है, लेकिन इसमें मैंने एक किलो भी ऑयल नहीं डाला है। तो अगर आपको ऑयली नहीं खाना है तो ये आप बना सकते हो। ऐसे ही बनाओगे तो आपको ऑयल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसको दो मिनट तक पकाएंगे। ऐसे ये फ्राई हो गया है तो ज़्यादा पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन दो मिनट तक पकाएंगे ताकि सारा मसाला मिक्स हो जाएगा। उसके साथ मैंने पापड़ी बॉईल कर दी थी, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो आप देख सकते हो ऑयल ऊपर दिखने लगा है, मतलब मैं ऑयल की इतना ज़रूरत नहीं है इसमें। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से हमारा undhiyu रेडी होने लगा है। तो नहीं ज़्यादा झंझट है और आप आसान तरीके से ये बना सकते हो। ये ज़्यादा है तो टाइम लगा है, आप थोड़ा भी बनाओगे तो आपको 20 मिनट में आपका बन जाएगा। सब्जी आप आपके हिसाब से ले सकते हो। तरीका मैंने बताया कि कैसे हम undhiyu बनाते हैं। इसके बाद यहाँ पे दो स्पून हम हरी मिर्ची डाल लेंगे ताकि थोड़ा तीखास पकड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे दो स्पून हम शक्कर डाल देंगे। उसके बाद इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो इसको थोड़ा हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसको वापस दो मिनट तक पकाएंगे हम लोग। उसके बाद जो हमने वड़े फ्राई किए थे, मैंने एक में से दो पीस कर दिया है, वो इसके अंदर डाल दूँगी मैं। तो बहुत सारे मैंने मेथी के पकोड़े बनाए थे, वो डालूँगी। थोड़ा सा मैंने चूरा कर दिया है ताकि ये एकदम ठीक वाली ग्रेवी बनेगी हमारी। और उसके बाद पानी डाल दूँगी मैं। फ्रेंड्स, ये बाहर से थोड़ा अलग है, सुरती undhiyu है, लेकिन ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। अगर बाहर से आप लेके आते हो तो उसमें ऑयल बहुत ही दिखता है, आपको खाने की इच्छा तो होती है लेकिन आप थोड़ा ही खा सकते हो। लेकिन आज मेरी तरह से आप बनाओगे तो आप बहुत ज़्यादा खा भी सकते हो। और इसमें बहुत कम मैंने ऑयल डाला है। यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। तो यहाँ पे लास्ट में हम प्रोसेस करेंगे, इसके लिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और लुक भी आएगा। इसके लिए दो स्पून हम ऑयल डाल देंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पे ऑयल गरम कर देंगे और इस पर डाल देंगे। तो ऊपर से हम ऑयल डालेंगे तो ऑयल ऊपर दिखेगा आपको, लेकिन खाने में इतना नहीं आएगा फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर से ऐसे ही ट्रिक अपनाना ताकि ऊपर से आपको ऑयल ही दिखेगा, लेकिन हमने काफ़ी ऑयल को कम कर दिया है। जैसे undhiyu में बहुत ऑयल होता है, लेकिन हमने कम से कम ऑयल में ये undhiyu बनाया है और खाने से आपको ऐसा कुछ भी डकार जैसा नहीं आएगा। ये ऐसे ही बना के खाओगे तो ये मेरी गारंटी है। तो एकदम बढ़िया से हमारा undhiyu रेडी हो गया है। लुक बहुत अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी है। तो सुरती लोग का undhiyu खाने में और दिखने में बहुत ही टेस्टी होता है। अभी इसको हम सर्व कर देंगे।